Good morning students. I am Iqbal Arfin and now you are watching I A G ENGLISH CLASSES YouTube channel. Students, आज हमारा लेक्चर है modal verb Would, है ना, जिससे कि मैं आपको बता दूं ये modal verb Would के बहुत सारे फंक्शन होते हैं और आज मैं उसी पे चर्चा करने जा रहा हूं। तो जो लोग अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या जो फर्स्ट टाइम इस चैनल को देख रहे हैं, प्लीज़ जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि उनको इसकी पूरी पूरी जानकारी मिल सके, लाभ मिल सके। आइए हम लोग आते हैं Would के स्पेशल रूल्स, उसके सेंस सिचुएशन पर और Would का प्रयोग पर, है ना। तो Would भी एक ऐसा modal verb है जो और दूसरे modal verb की तरह प्रयोग होता है सेम स्ट्रक्चर पे, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो से स्ट्रक्चर आपको बताते आ, आ रहा हूँ। सब्जेक्ट प्लस मॉडल, अब मॉडल के जगह पे आप can, could, may, might, shall, should जो भी आप रखना चाहें अकॉर्डिंग टू मीनिंग रख सकते हैं। वैसे ही Would का भी प्रयोग करेंगे, subject plus would plus verb one plus object. तो इस स्ट्रक्चर पे यूज करना है। अब आइए Would का प्रयोग कहाँ होता है, कैसे कैसे सेंस में होता है। वैसे Would का मीनिंग गा गी गे के सेंस में होता है, Will के तरह ही है, गा गी गे के सेंस में होता है। कुछ कुछ वाक्य में इसके कुछ मीनिंग थोड़ा चेंज हो जाते हैं, वो हम लोग चर्चा करेंगे कैसे चेंज हुआ। तो सबसे पहला ये कि past form of will, Would का जो प्रयोग होता है वो Will के पास्ट फॉर्म के रूप में होता है। Will का मतलब गा गी गे जो फ्यूचर टेंस के इंडेफिनिट सेंटेंस, फ्यूचर टेंस के सेंटेंसेस में यूज होते हैं, है ना। मैं जाऊंगा तो I will go, इस तरह के सेंटेंसेस में। तो उसी का पास्ट फॉर्म अगर बनाया जाए तो Will की जगह पे Would का प्रयोग करते हैं। आप देख करते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैंने दिया है, जैसा कि ये एग्जाम्पल एक डायरेक्ट, अ, और इनडायरेक्ट नरेशन से रिलेटेड है। आप देख रहे हैं Sanju said that he would come, ये इनडायरेक्ट नरेशन का एक एग्जाम्पल दिया गया। डायरेक्ट नरेशन में अगर दिया हो सेंटेंस कि संजू सेड, उसके बाद कॉमा ही will come, तो ही will come, Will की जगह पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में Would का प्रयोग कर देना है, जैसा कि आप यहाँ पे बिल्कुल देख रहे हैं एग्जाम्पल, है ना। तो Sanju said that he would come, तो ये हो गया पास्ट फॉर्म ऑफ Will का प्रयोग। नेक्स्ट है रिपीटेशन इन पास्ट। पास्ट में अगर हम किसी तरह के बातों को या अपनी कोई बातें रिपीट करते हैं, दोहराते हैं, व्याख्या करते हैं, उसको एक्सप्लेनेशन कर रहे होते हैं कि ऐसा होता था, ऐसा करते थे, ये करते थे, उसके बाद ये होता था वो, तो इस तरह का रिपीटेशन के फॉर्म में हम Would का modal verb Would का प्रयोग करते हैं। जैसा कि एग्जाम्पल आप में देखिए, when I was a kid, जब मैं एक बच्चा था, I would go to school, मैं स्कूल जाया करता था। यहाँ पे जाया करता था रिपीटेशन बताया जा रहा है। फिर उसके बाद आगे का काम भी बता रहा है कि I would play with my classmate, मैं अपने सहपाठियों के साथ खेला करता था। They would Give me chance first, वो लोग मुझे पहले मौका दिया करते थे। तो इस तरह के सेंटेंसेस में आपने क्या देखा कि रिपीट किया जा रहा है, बहुत सारी बातें हैं जो उसको दोहरा दोहरा कर बताया जा रहा है। तो रिपीटेशन इन पास्ट में भी Would का प्रयोग किया जाता है। क्या करता था, वैसे तो आप जानते हैं कि करता था के लिए हम पास्ट इंडेफिनिट का फॉर्म यूज करते हैं, subject V two plus object, लेकिन यहाँ पे जब रिपीटेशन बताया जाए तो Would, modal verb Would का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है हमारा रिक्वेस्ट। जब आप किसी से रिक्वेस्ट करते हैं पोलाइटली तो उसमें पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए तो Could का भी प्रयोग होता है, आप यहाँ Would का भी प्रयोग कर सकते हैं, है ना। जैसा कि एग्जाम्पल दिया हुआ है, Would you help me, क्या आप मेरी मदद करेंगे, है ना। इस तरह का वाक्य प्रयोग करने में आप Would का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है offer. Offer यानी प्रस्ताव देने के लिए भी आप किसी को offer कर रहे होते हैं, किसी को प्रस्ताव दे रहे होते हैं, तो उसमें भी आप Would का प्रयोग कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे मैंने बताया कि Would you dance with me, क्या आप मेरे साथ डांस करेंगे, यानी आप अगले को offer कर रहे हैं कि क्या आप मेरे साथ नाचेंगे, है ना। और इसी सेंटेंस को, ऐसा ही वाक्य को हम दूसरे तरीके से Would लाइक का प्रयोग करके भी बना सकते हैं। जैसा कि एग्जांपल है, Would you like to dance with me, क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगे। पहला वाक्य में क्या है, क्या आप मेरे साथ डांस करेंगे, और दूसरे वाक्य में है क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगे। तो दोनों सेंटेंसेस से offer का बोध हो रहा है। तो ये दोनों सेंटेंसेस जो है क्या शो कर रहा है, offer. Would लाइक का भी प्रयोग offer के लिए करते हैं और सिर्फ Would का भी प्रयोग offer के लिए किया जाता है। तो स्टूडेंट्स ये है आपका Would का प्रयोग। अब आइए इस तरफ आते हैं, past habit instead of used to. Used to का जो एक modal verb है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट video में आप पढ़ेंगे यूज्ड टू के बारे में। फिलहाल मैं आपको बता दूं, यूज्ड टू का जो प्रयोग होता है वो पास्ट हैबिट यानी बीते हुए समय की आदतों को बताने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और यूज्ड टू की जगह पे आप Would का भी प्रयोग करते हैं, कर सकते हैं। Would का प्रयोग भी वही चीज़ दर्शाता है, पास्ट हैबिट को भी दर्शाता है। जैसा कि एग्जाम्पल देकर मैं आपको क्लियरफाई कर दूं कि कैसे ये प्रयोग होगा। जैसा फर्स्ट सेंटेंस है, I use to get up at five M, मैं पाँच बजे उठा करता था। ये पास्ट हैबिट हो गया, मैं पाँच बजे उठा करता था। अब इसके आगे अगर आप कोई बात बोल रहे हैं और वो भी आदत वाली बात अगर आप बोल रहे हैं तो यूज टू प्रयोग ना करके आप Would का प्रयोग करेंगे। यानी फर्स्ट सेंटेंस यूज टू से स्टार्ट होगा, उसके बाद वाला जो सेंटेंस आदत वाली होगी तो उसमें यूज टू यूज नहीं करेंगे, उसमें Would का प्रयोग करेंगे। जैसा कि यहाँ पे एग्जाम्पल है, I would go for a walk, मैं टहला करता था, मैं टहलने के लिए जाया करता था। Then I would get myself fresh and prepare for school, और तब फिर मैं अपन खुद को जो है फ्रेश होता था, खुद को तैयार करता था स्कूल जाने के लिए। तो इन सभी वाक्यों में आपने क्या देखा कि आदत बताई जा रही है, पास्ट की कोई हैबिट बताई जा रही है जिसमें आप used to first sentence start करते हैं और उसके बाद फिर जितने भी आदत वाले वाक्य होते हैं सब में Would का प्रयोग होता है। नेक्स्ट आइए, कंडीशनल, कंडीशनल सेंटेंसेस जिसमें शर्त वाली बात हो वैसे सेंटेंसेस में भी आप Would का प्रयोग करते हैं। जैसा कि मैं दो एग्जांपल देकर आपको क्लियर कर रहा हूं। If he worked hard, इसका अर्थ हुआ कि यदि वह कठिन परिश्रम की करता, he Would pass the exam, तो वो परीक्षा पास कर जाता। तो यहाँ पे आप देखिए कि फर्स्ट स्ट्रक्चर, फर्स्ट सेंटेंस जो है if he worked hard he Would pass the exam. तो फर्स्ट सेंटेंस में आपने देखा कि यहाँ पे वर्ब टू का प्रयोग किया गया है, यानी पास्ट इंडेफिनिट का यूज किया जा रहा है। ये कंडीशनल टाइप टू कहलाता है। तो ये जो है आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस हो गया। तो इसके साथ आप जब अगला जोड़ेंगे he Would pass the exam, है ना। दूसरा सेंटेंस है if they had asked. यहाँ पे क्या आप देख रहे हैं स्टूडेंट कि यहाँ पे हैड प्लस वर्ब थ्री का प्रयोग किया गया है, यानी पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज किया गया है यहाँ पे। ये कंडीशनल टाइप थ्री है। तो इसमें आप क्या बता रहे हैं कि if they had asked, यदि वह मुझसे पूछे हुए होते, है ना, जैसे पास्ट परफेक्ट में होता है कि पूछ चुका होता, पूछा होता, पूछे हुए होते, वैसे ही यहाँ पे यूज़ करना है। तो यदि वे लोग मुझसे पूछे होते, I Would have replied them, तो मैं उन लोगों को जवाब जरूर दिया करता या मैं उन लोगों को ज-, जवाब दिया करता। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि अगर आपका हैड प्लस आस्क्ड यानी हैड वर्ब थ्री का प्रयोग किया गया है तो आपको Would के साथ हैव का प्रयोग कर देना है, Would have use करेंगे, है ना, इसके स्ट्रक्चर में। तो ये दो कंडीशनल सेंटेंसेज हैं, कंडीशनल टाइप टू और कंडीशनल टाइप थ्री, जिसमें एक में पास्ट इंडेफिनिट, दूसरे में पास्ट परफेक्ट। तो अब आइए नेक्स्ट है possibility. Possibility के लिए भी हम लोग Would का प्रयोग करते हैं। अब आप ये सोच रहे हैं कि सर possibility के लिए बहुत सारे modal verb use होते हैं, कैसे ये Would का भी प्रयोग modal verb में possibility के लिए कैसे यूज़ करेंगे, तो मैं आपको क्लियर कर दूं। Possibility में जैसा कि हम कोई फ्यूचर की कोई बातें बोलते हैं, है ना, कोई ऐसा काम जो, आ, आने वाले समय में करने हो, करना होता है, उस वाक्य में अगर आप कंफर्म नहीं होकर ही बोल रहे हैं तो Would का प्रयोग करेंगे। अगर आप कंफर्म होकर बोल रहे हैं तो Will का प्रयोग करेंगे। जैसा कि यहाँ पे एग्जांपल दिया है, he Would go to Mumbai on Sunday, वह रविवार को मुंबई जाएगा। देखिए जाएगा आ गया, जाएगा के लिए तो आप यहाँ पे Will का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन Will का प्रयोग तब करेंगे जब आप श्योर हैं, कंफर्म है कि हाँ वो सन-, र-, रविवार को मुंबई जाएगा। तो जब कंफर्म है, श्योर है, तो वहाँ पे Will का प्रयोग करेंगे, और जब कंफर्म और श्योर नहीं है तो आप वहाँ पे Would का प्रयोग करेंगे। जैसे खुद के बारे में भी आप कह सकते हैं, मैं, मैं कल उनसे मिलूंगा, तो मैं कल उनसे मिलूंगा, अगर आपने कंफर्म कर लिया, आप एकदम बिल्कुल इरादा कर लिया है कि मुझे उनसे मिलना ही मिलना है, तो वैसे सेंटेंस में आप Will का प्रयोग करेंगे, I Will meet them tomorrow, मैं उन लोगों से कल मिलूंगा। लेकिन आप केवल एक संभावना व्यक्त कर रहे हैं कि हाँ मैं कल उन लोगों से मिलूंगा, शायद मैं उन लोगों से कल मिलूंगा। अगर इस तरह का आप के दिमाग में सेंस आ रहे हैं, इस तरह का बातें आ रही है, तो आप वहाँ पे Would का प्रयोग करेंगे, I Would meet them है ना, मैं उन लोगों से मिलूंगा, तो यहाँ पे सेंटेंसेस यूज होगा। अब आइए फ्यूचर फॉर्म ऑफ वांट, ये जो मैं बता रहा हूँ स्टूडेंट ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको इस पर फोकस करना है, ध्यान देना है। वांट का प्रयोग फ्यूचर टेंस में नहीं होता है। वांट का प्रयोग प्रेजेंट टेंस में, पास्ट टेंस में होता है, फ्यूचर टेंस में वांट का प्रयोग नहीं होता है। तो फिर वांट का प्रयोग फ्यूचर टेंस में नहीं होता तो उसकी जगह क्या यूज़ करेंगे? जी हाँ, उसकी जगह Would का प्रयोग करते हैं। कैसे, किस तरह से, उसके ऊपर आप ध्यान दीजिए। जैसा कि आप एक एग्जाम्पल ले सकते हैं, I want to speak, मैं बोलना चाहता हूँ, ये हो गया प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस, प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब इसी को पास्ट में ले जाएंगे तो सेंटेंस हो जाएगा I wanted to speak, मतलब मैं बोलना चाहता था, तो ये पास्ट में हो गया। और आप इसी को फ्यूचर में ले जाएंगे, मैं बोलना चाहूँगा, चाहूँगा शब्द के लिए Will के साथ वांट का प्रयोग नहीं करते हैं, तो क्या यूज़ करते हैं? Would लाइक का प्रयोग किया जाता है। वांट की जगह पे Would लाइक का प्रयोग किया जाता है और सेंटेंस क्या हो जाएगा? I would like to give a speech. जैसा कि एग्जांपल मैंने दिया कि I would like to give a speech, मैं भाषण देना चाहूँगा। उसी तरीके से I want to speak, मैं बोलना चाहता हूँ प्रेजेंट में, I wanted to speak, मैं बोलना चाहता था पास्ट में, I would like to speech, मैं बोलना चाहूँगा फ्यूचर टेंस में। तो इस तरीके से आपने Would का प्रयोग जाना। अब स्टूडेंट्स मैं आपको कुछ Would से बना हुआ कुछ और स्ट्रक्चर नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। आज के लिए इतना ही है। आप इसको लाइक कीजिए और दूसरों तक शेयर कीजिए। Thank you.